इस वीडियो में हम लोग मार्च मैगजीन जो है विजन का, उसके अंतर्गत जो Government Schemes का टॉपिक है उसको कवर करने वाले हैं और हम लोग स्टार्ट करेंगे Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana के साथ। तो यह वाला टॉपिक कवर होते ही हमारा मार्च से लेकर जून तक का जितने भी स्कीम्स हैं वो कवर हो जाएंगे। तो चलिए अब डायरेक्टली पहले स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देख सकते हैं यहाँ पे कि जो टॉपिक कवर करेंगे वो है Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana. तो सबसे पहले आपको कॉन्टेक्स्ट और बैकग्राउंड पता होना चाहिए। तो हम लोग जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के कारण काफ़ी सारे लोग इम्पैक्ट हुए हैं और एक तरह से उनको बहुत सारा नुकसान भी झेलना पड़ा है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो हमारी गवर्नमेंट है और साथ के साथ फाइनेंस मिनिस्ट्री है, उन्होंने यहाँ पे अनाउंस किया कि 1.70 लाख रुपीस का यहाँ पे या लाख करोड़ रुपीस का यहाँ पे रिलीफ पैकेज जो है यह दिया जाएगा और यह इसी स्कीम के अंतर्गत that is Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana के अंतर्गत दिया जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं कि यह किन के लिए होगा, तो यह पुअर लोगों को हेल्प करने के लिए, जो भी गरीब लोग हैं उनको हेल्प करेगा, जिससे वह कोरोना वायरस का जो पैंडेमिक है उसको टैकल कर पाएँ और एक तरह से उससे ऑब्वियसली निजात पा सकें। ठीक है, तो एक तरह का सपोर्ट मैकेनिज्म यह दिया गया है और इसीलिए इसको रिलीफ पैकेज भी बोला जाता है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब लोग सीधे सैलिएंट फीचर्स पे यहाँ पे बढ़ेंगे और यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो क-, यह जो पर्टिकुलर स्कीम है इसके काफ़ी सारे कॉम्पोनेंट्स हैं। तो कॉम्पोनेंट्स को हमें काफ़ी ज़्यादा डिटेल में देखना है क्योंकि हर एक कॉम्पोनेंट के बेसिस पे यहाँ पे इन्होंने बेनिफिशियरीज बताया है, न-, टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशियरीज है और उससे रिलेटेड बेनिफिट्स को भी डिस्कस किया है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana के अंतर्गत जो सबसे पहला कंपोनेंट है वो है insurance scheme for health workers fighting COVID nineteen. तो हम लोग जानते हैं कि हेल्थ केयर वर्कर्स हमारे लिए काफ़ी सारा मदद कर रहे हैं, काफ़ी सारा काम भी कर रहे हैं और जो भी कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स हैं उनको उनकी देखभाल भी कर रहे हैं। तो हमारे कोरोना वॉरियर्स अगर फ्रंट एंड का देखिएगा, फ्रंट लाइन के सबसे इंपॉर्टेंट कोरोना वॉरियर्स यही हैं। ठीक है, तो आगे आप देख सकते हैं यहाँ पे बेनिफिशियरीज कौन होंगे इस कॉम्पोनेंट के अंदर में और यह जो स्कीम है इसके अंतर्गत। तो यहाँ देख सकते हैं कि it covers public health care workers. तो यहाँ पे इस कंपोनेंट में जो इंश्योरेंस स्कीम है जिनको कवर किया गया है वह है पब्लिक हेल्थ केयर वर्कर्स। तो अब पता होना चाहिए हमें कि आखिर पब्लिक हेल्थ केयर वर्कर्स में कौन-कौन आते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि सरा-, सफाई कर्मचारी, nurses, ASHA workers, paramedics, technicians, doctors सभी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। और ये सारे लोग जो हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि यह सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंटल हॉस्पिटल्स या फिर हेल्थ या वेलनेस सेंटर में काम कर रहे होते हैं। ठीक है, तो ये आपको बेनिफिशियरी समझ में आ गया होगा कि पब्लिक हेल्थ केयर वर्कर्स को यहाँ पे इंक्लूड किया गया है। अब टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशियरीज कितने होने वाले हैं, तो टोटल जो है यह around 22 lakh health care workers हो सकते हैं। ठीक है, अब आते हैं बेनिफिट्स के ऊपर में। तो बेनिफिट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है यह चीज़ कि रुपीज़ फिफ्टी लाख का इंश्योरेंस कवरेज जो है यह दिया जाएगा फॉर 90 डेज। और 90 डेज के लिए दिया जाएगा किनको, तो हेल्थ प्रोफेशनल्स को दिया जाएगा, क्योंकि हो ऐसे चांसेस बनते हैं कि जब वह कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स को ट्रीट कर रहे होंगे तो उनके हो सकता है कि बाई एक्सीडेंट या फिर कोई एक पर्टिकुलर रिस्क के कारण वह संक्रमित हो सकते हैं। ठीक है, उनको हो सकता है जो कोविड नाइन्टीन वायरस है वो हो सकता है और इस कारण से यहाँ पे 50 लाख इंश्योरेंस कवरेज जो है वो दिया जाएगा।
अब यहाँ पे कई बार आपने इवन न्यूज़ में भी सुना होगा कि बहुत सारे डॉक्टर्स और नर्सेज की डेथ भी हुई है और उस केस में जो इंश्योरेंस कवरेज है वो उनकी फैमिली को थोड़ा सपोर्ट देने का काम कर सकता है। ऑब्वियसली जो जिनकी डेथ हो जाती है उनको वापस तो लाया नहीं जा सकता, पर हाँ यहाँ पे फैमिली को थोड़ा बहुत सपोर्ट तो ज़रूर दिया जा सकता है। साथ के साथ ये एक तरह का मोटिवेशन की तरह भी काम करता है कि जो भी हमारे जो फ्रंट एंड के, जो फ्रंट लाइन के कोरोना वॉरियर्स हैं उनको सपोर्ट रहेगा, उनको डर, वो बिना डरे और निर्भीक होकर काम भी कर पाएंगे। तो ये भी गवर्नमेंट की साइड से ऑब्वियसली एक अच्छा स्टेप माना जा सकता है। अब आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। तो नेक्स्ट पॉइंट आप यहाँ देख सकते हैं कि प्राइवेट हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स को भी यहाँ पे जो कि री री किया गया है by hospital related to government, तो उस केस में भी यहाँ पे कोविड नाइन्टीन रिलेटेड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको दिया गया है, ठीक है। और इसके अलावा उनको भी इस पर्टिकुलर इंश्योरेंस कवरेज में इंक्लूड किया गया है, तो ये आप ज़रूर से ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर रिक्विजिशन का क्या मतलब होता है ये भी आपको पता होना चाहिए कि ऑफिशियल ऑर्डर से उन्हें बोला गया है कि आप गवर्नमेंट को हेल्प करिए, ठीक है, हॉस्पिटल्स में जाके मदद करिए, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। आगे जो थर्ड पॉइंट यहाँ पे इन्होंने बताया है वह यह है कि यह जो पर्टिकुलर बेनिफिट है इंश्योरेंस कवरेज का, यह ओवर एंड एबव बाकी सारे जितने भी इंश्योरेंस कवर हैं जो कि बेनिफिशियरीज के द्वारा अवेल किए जा रहे हैं उसके ओवर एंड एबव एक तरह से मिल जाएगा। मतलब अगर कोई बेनिफिशियरी है जिसके पास इंश्योरेंस कवरेज ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो उसके ऊपर में भी यह पर्टिकुलर फिफ्टी लाख इंश्योरेंस कवरेज जो है यह इंक्लूडेड रहेगा और मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीनों हम लोगों ने बेनिफिट्स देख लिया और इंश्योरेंस कवरेज वाला जो पॉइंट है यह बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो पहला कॉम्पोनेंट हमारा कवर हो गया। अब आते हैं नेक्स्ट कंपोनेंट पे। तो नेक्स्ट कंपोनेंट है PM Garib Kalyan Anna Yojana. अब यह बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में था क्योंकि अभी हाल फिलहाल में ही हम लोगों ने देखा है कि हमारे प्रधानमंत्री ने इसका जो कवरेज है इसका कवरेज बढ़ाकर नवंबर तक कर दिया है, ठीक है। तो इस कारण से यहाँ पे ज़रूरत है इसको ध्यान में रखने की, इस कंपोनेंट को ध्यान में रखने की। तो यहाँ पे बेनिफिशियरीज कौन होने वाले हैं, तो पुअर हाउस होल्ड्स होंगे जो कि पीडीएस से ऑलरेडी जिनको बेनिफिट्स मिल रहा होगा वो इसके बेनिफिशियरीज होंगे। टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशियरीज कितने होंगे, तो 80 करोड़ के आसपास होंगे। अब यहाँ पे बेनिफिट्स को जरूर ध्यान से रख सुनिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। तो बेनिफिट्स क्या यहाँ पे है कि पाँच केजी का वीट या राइस जो है यह पर पर्सन पर मंथ फ्री में दिया जाएगा, ठीक है। तो ये तो दिया ही जाएगा, प्लस यहाँ पे जो अलग से इसके पहले का जो एंटाइटलमेंट है that is PDS system के अंतर्गत जो उनको प्रीवियस एंटाइटलमेंट है वो भी मिलेगा। अब यह प्रीवियस एंटाइटलमेंट क्या है, तो पाँच के जी वीट और राइस, मतलब पाँच के जी यहाँ मिल रहा है और पाँच के जी फ्री में और मिल रहा है, तो दस के जी हो गए टोटल, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे एक के जी ऑफ पल्सेज जो है वो पर फैमिली मिलेगा। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि पाँच के जी वीट और राइस जो मिल रहा है एडिशनल वह है पर पर्सन पर मंथ, और यहाँ पे एक के जी ऑफ पल्सेज जो है वो पर फैमिली यहाँ पे दिया जा रहा है। तो PM Garib Kalyan Anna Yojana के अंतर्गत यही हो गया। और यह जो आप देख रहे हैं यह कंपोनेंट, यह हम लोगों ने काफ़ी एलेबोरेटेड वे में इवन एडिटोरियल में भी डिस्कस किया है, साथ के साथ हम लोगों ने इसको न्यूज़ एनालिसिस में भी डिस्कस किया है। तो जिन लोगों ने ऑब्वियसली उसको रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं उन लोगों को दिक्कत नहीं आएगी। और बाकी लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि एटलीस्ट आप लोग भी देखिए, क्योंकि आपको रेगुलर बेसिस पे बहुत सारा इन्फॉर्मेशन वहाँ मिल जाता है, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आ गया।
अब नेक्स्ट टॉपिक या फिर नेक्स्ट कंपोनेंट को देखते हैं तो वह है PM KISAN. अब PM KISAN जो है ये मैंने आपको Government Schemes की सीरीज़ में ऑलरेडी कवर कराया हुआ है, तो आपको मैं यहाँ पे एड ऑन पॉइंट के तौर पे नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। अब आप क्या कर सकते हो, आपको मैं इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और आप उस वीडियो को एक बार देख लोगे तो आपका PM KISAN से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आ गई PM KISAN की बात। तो यह कॉम्पोनेंट के अंतर्गत हम लोग जानते हैं कि कौन बेनिफिशियरीज होने वाले हैं, तो बेनिफिशियरीज होंगे फार्मर्स। अब आते हैं टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशियरीज कितने होने वाले हैं, तो वो है 8.7 करोड़, तो ये काफ़ी बड़ा नंबर है। अब आगे देखते हैं बेनिफिट्स। तो बेनिफिट्स में यहाँ पे यही बताया गया है कि जो 2000 रुपये ट्रांसफ़र होना था अप्रैल में, वो ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। ठीक है, तो ऑब्वियसली इससे सपोर्ट जो है वो फार्मर्स को ऑब्वियसली मिलेगा। और PM KISAN के अंतर्गत हम लोग जानते हैं कि 6000 रुपये जो है वो 3 इंस्टॉलमेंट्स में दिया जाना है एक साल के अंतर्गत फार्मर्स को एज अ सपोर्ट। तो यहाँ पे आप ये चीज़ समझ सकते हैं। तो यहाँ पे वही है कि अप्रैल में 2000 में मतलब 2000 रुपये मिल जाएगा। तो ये हो गया आपका जो PM KISAN का कंपोनेंट है वो भी कवर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट कंपोनेंट को देखते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट कंपोनेंट है वह cash transfers under PM Garib Kalyan Yojana के बारे में बताया है। तो यह कैश ट्रांसफर्स वाला जो कंपोनेंट है यह बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मैंने विजन के में एक क्वेश्चन देखा था इसके ऊपर में बना हुआ था। ठीक है, अगर हो सकेगा तो मैं वो क्वेश्चन ढूंढ के डाल दूंगा ताकि आपका वो भी प्रैक्टिस हो जाए। तो आप यहाँ पे कैश ट्रांसफर वाला जो पॉइंट है इसको ज़रूर से ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ देख सकते हैं कि इसके अंतर्गत बहुत सारे बेनिफिशियरीज इंक्लूडेड हैं। तो सबसे पहले आप कैश ट्रांसफर देख सकते हैं मनरेगा वर्कर्स के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पे मनरेगा वर्कर्स देख सकते हैं, इनका नंबर कितना होगा, तो यह रहेगा thirteen thirteen point six two crore families को एक तरह से यह हेल्प दिया जाएगा। मनरेगा वर्कर्स जो ऑब्वियसली फैमिली बेसिस पे होता है, तो यहाँ पे इतने फैमिलीज को एक तरह से कवरेज मिलेगा। और कैश ट्रांसफर यहाँ पे क्या बेनिफिट मिल रहा है, तो आप देख सकते हैं कि मनरेगा वर्कर्स का जो वेज है उसको बीस रुपये से बढ़ा दिया गया है। मतलब पहले एक सौ बेरासी that is one eighty two हुआ करता था, इसको बढ़ाकर टू हंड्रेड एंड टू कर दिया गया है। और यह जो है with effect from April first एक तरह से लागू हो जाएगा और हो ही गया है लागू। इसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कि टू थाउजेंड रुपीज़ एडिशनल इनकम हो जाएगा इस वेज रिवीजन के कारण। ठीक है, ये छोटा अमाउंट लग रहा है, ऑब्वियसली गवर्नमेंट और इसको बढ़ा सकती थी, पर यहाँ पे आप रेवेन्यू क्रंच को भी अगर आप ध्यान रखें और गवर्नमेंट के साइड से जो उन्होंने सोच समझ के डिसीजन लिया है उस बेसिस पे टू टू थाउजेंड रुपीज़ ठीक भी अमाउंट लग रहा है। पर ऑब्वियसली यह उतना भी अच्छा नहीं है क्योंकि यहाँ पे और भी सपोर्ट अगर मिलता तो मनरेगा वर्कर्स को ज़्यादा फ़ायदा होता, पर वही है कि गवर्नमेंट की भी लिमिटेशंस हैं, तो ऑब्वियसली उन्होंने सोच समझ के डिसीजन लिया होगा। तो ये भी पॉइंट आ गया आपका मनरेगा वर्कर्स का जो वेज हाइक हुआ है उसके बारे में। तो ये पहला कैश ट्रांसफर बेनिफिट हो गया। अब दूसरा देख सकते हैं यहाँ पे कि women beneficiaries under the scheme Ujjwala Yojana. तो उज्ज्वला योजना के अंतर्गत हम लोग जानते हैं कि गैस सिलेंडर्स और चूल्हा वगैरह प्रोवाइड किया जाता है, जिससे ऑब्वियसली जो वुमेन है वह मतलब बेनिफिशियरीज हैं उनके हेल्थ को प्रोटेक्ट किया जा सके और साथ के साथ यहाँ पे जो पॉल्यूशन है उसको रोका जा सके, गैस सिलेंडर का यूज़ को बढ़ाया जा सके। तो ये सब चीज़ें उज्ज्वला योजना के अंतर्गत आती हैं। तो यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कि कितने बेनिफिशियरीज को फ़ायदा होने वाला है, तो 8.3 करोड़ फैमिलीज़ को फ़ायदा होने वाला है।
और यहाँ पे जो मतलब कैश ट्रांसफ़र या यहाँ पे अब कैश ट्रांसफ़र के अंतर्गत क्या बेनिफिट मिलेगा, तो बेनिफिट ये रहेगा कि फ्री गैस सिलेंडर्स जो है वो अप्रैल से जून तक प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि उज्ज्वला, उज्ज्वला योजना के अंतर्गत जो भी वुमेन बेनिफिशियरीज है उनको, ठीक है। तो ये भी एक तरह का बेनिफिट हो गया। और यही मेरे ख्याल से मुझे जितना ध्यान में है कि विजन के अंतर्गत यह जो है स्टेटमेंट था, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। अब कैश ट्रांसफर के अंतर्गत यहाँ पे जो नेक्स्ट आता है पॉइंट वह है कि वुमेन जनधन अकाउंट होल्डर्स, तो यह बेनिफिशियरीज हो गए। अब यह वाला जो टॉपिक है हम लोगों ने एडिटोरियल में और इवन न्यूज़ एनालिसिस में इसको अच्छे तरीके से डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि बेनिफिशियरीज का कितना नंबर होने वाला है, तो 20.40 करोड़ वुमेन, ठीक है, इतने सारे बेनिफिशियरीज कवर होंगे। और यहाँ पे अप्रैल से लेकर जून तक में यहाँ पे फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ दिया जाना है, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, सिर्फ पाँच सौ रुपये ही दिए जा रहे हैं, पर ऑब्वियसली जिन लोगों के पास बिल्कुल जीरो अमाउंट आता है तो उनको यहाँ पे ऑब्वियसली इसका बेनिफिट मिल जाएगा। और ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर ही हो रहा है क्योंकि वुमेन जनधन अकाउंट में जाएगा, तो ये भी पॉइंट आ गया। इसके बाद जो नेक्स्ट आप देख सकते हैं पॉइंट वो है वल्नरेबल सीनियर सिटीजन, विडोज और दिव्यांग्स। तो यहाँ पे इन लोगों के बारे में आ गया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका जो टोटल नंबर है, कवरेज क्या हो जाएगा, कोई थ्री करोड़ के आसपास बेनिफिशियरीज होंगे। अब यहाँ पे, यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि बेनिफिट क्या मिलने वाला है, तो यहाँ पे ex gratia of rupees one thousand per month during April to June. तो यहाँ पे एक्स्ट्रा अमाउंट एक तरह से दिया जा रहा है एक हज़ार रुपये पर मंथ, और यह अप्रैल से जून तक दिया जाएगा, ठीक है। तो ये आप सब देख रहे हैं कि जो भी कैश ट्रांसफर वगैरह है यह सब one point seven zero crore lakh crore का जो पैकेज है उसके अंतर्गत ही इसको काउंट किया जा रहा है। तो ये भी पॉइंट आ गया। तो एक तरह से हम लोगों ने सीनियर सिटीजन, विडोज और दिव्यांग को भी कवर कर लिया। अब आते हैं जो आखिरी पॉइंट यहाँ पे कैश ट्रांसफर के अंतर्गत है, वो देखते हैं कि अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें 100 एम्प्लॉयज़ हैं और उसमें से आप देख सकते हैं कि 90% जो है उनका अगर वेज जो है वो 15,000 पर मंथ से कम है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, तो ये वो एक तरह का वो बेनिफिशियरी हो जाएंगे और उन टोटल इनका नंबर कितना होगा, तो 80 लाख एम्प्लॉयज़ एक तरह से हो जाएंगे। और इनको बेनिफिट क्या मिलने वाला है, तो इनको बेनिफिट यह मिलेगा कि गवर्नमेंट जो है पे करेगी twenty, twenty four percent of their monthly wages into their P F accounts for next three months. तो उनका जो पीएफ अकाउंट है, प्रोविडेंट फंड अकाउंट है, उसमें 24% जो है मंथली उनका वेजेस का, जैसे फॉर एग्जांपल 100 रुपये अगर वो कमाते हैं तो 24 रुपये जो गवर्नमेंट है वो उनके पीएफ फंड में 3 महीने के लिए डालेगी, ठीक है, 3 महीने मतलब अप्रैल से लेकर जून तक, अप्रैल, मई और जून, तो यहाँ पे 3 महीने का पॉइंट आ गया। तो ये भी आप देख रहे हैं, ये भी एक तरह का कैश ट्रांसफर ही है, 24% ऑफ their monthly wages. तो कैश ट्रांसफर के अंतर्गत काफ़ी सारी चीज़ें हैं, तो इसको आपको गौर से देखना है और हो सके तो इसको एक बार वापस से रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट कंपोनेंट आता है वह है सेल्फ हेल्प ग्रुप्स का, that is S H Gs. तो एस एच जीज के अंतर्गत बताया गया ऑब्वियसली यहाँ पे बेनिफिशियरी कौन होंगे, तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स ही होंगे। और यहाँ पे टोटल नंबर कितने हो जाएंगे, तो टोटल नंबर ऑफ बेनिफिशियरीज होंगे 63 लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप्स। और यहाँ पे बेनिफिट क्या कितने लोगों को मिलेगा, तो अराउंड 6.85 करोड़ हाउस होल्ड्स को यहाँ पे बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आ गया। अब यहाँ पे बेनिफिट क्या मिलने वाला है वो देख सकते हैं। तो जो लिमिट हुआ करता था कोलैटरल फ्री लोन का, उसको पहले, पहले 10 लाख मिलता था, उसको बढ़ाकर 20 लाख कर दिया गया है, ठीक है, जस्ट डबल कर दिया गया है। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को एक तरह से इसी तरह से सपोर्ट मिलने वाला है। 20 लाख रुपए हुआ अब एक तरह से कोलैटरल फ्री लोन जो है वो उठा सकते हैं। तो ये पॉइंट आ गया। अब हम लोग नेक्स्ट पॉइंट जो चलते हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है कि अदर कंपोनेंट्स जो हैं ऑफ PM Garib Kalyan package. तो इस पर्टिकुलर पैकेज के अंतर्गत और भी एक्स्ट्रा क्या यहाँ पे कंपोनेंट्स है उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पे पहला बेनिफिशियरी बताया जा रहा है कि वर्कर्स रजिस्टर्ड अंडर ईपीएफ, ठीक है। तो EPF that is employees provident fund, तो इनके अंदर मतलब ईपीएफ के अंतर्गत जो भी वर्कर रजिस्टर होंगे वो बेनिफिशियरी में काउंट होंगे। इनका टोटल नंबर कितना होने वाला है तो 4.8 करोड़ वर्कर्स हो जाएंगे। और इनको बेनिफिट क्या मिलने वाला है वो भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, इस पर्टिकुलर स्कीम के अंतर्गत या पैकेज के अंतर्गत इन्होंने ईपीएफ रेगुलेशन को अमेंड करने की बात कही गई है कि उसको अमेंड कर दिया जाएगा। और इससे होगा क्या, तो पैंडेमिक के कारण, पैंडेमिक एक रीज़न के कारण यहाँ पे वो अलाउ करेंगे कि नॉन रिफंडेबल विड्रॉल जो होता है up to 75% of 3 months wages वो अलाउ कर देंगे, ठीक है। तो which ever is lower के बारे में बात किया जा रहा है कि या तो वो 3 मंथ के वेजेस का 75% अलाउ करेंगे, ठीक है, या फिर वो 3 महीने के वेजेस को रिफंड कर सकते हैं, तो एक तरह से निकाल सकते हैं, विड्रॉल कर सकते हैं। तो ये पॉइंट आ गया। और यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो विजन ने यहाँ पे एक मिस्टेक किया हुआ है, तो उसके बारे में आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करके वापस से बता देता हूँ कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि 75% अगर वो चाहें तो जो उनका प्रोविडेंट फंड है उसको यहाँ पे एक तरह से निकाल सकते हैं, या फिर वो 3 महीने के वेजेस को निकाल सकते हैं, और दोनों में से जो लोअर होगा वही अलाउ किया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इन्होंने और नहीं लिखा है, तो और लिखना चाहिए था इनको, तो आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा अपने हिसाब से, ठीक है। तो ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा कि 75% ऑफ नॉन रिफंडेबल विड्रॉल किया जा सकता है प्रोविडेंट फंड का, या फिर 3 महीने के वेजेस को लिया जा सकता है, जो, जो दोनों में से जो भी लोअर होगा। तो ये पॉइंट आ गया। अब नेक्स्ट जो यहाँ पे देख सकते हैं कि बेनिफिशियरी के बारे में बताया जा रहा है वो है building and other construction workers के बारे में। तो इसके अंतर्गत देख सकते हैं कि टोटल बेनिफिशियरीज होंगे 3.5 करोड़ रजिस्टर्ड वर्कर्स, ठीक है। अब इसके अंदर बेनिफिट्स क्या मिलने वाला है, तो बेनिफिट्स आप यहाँ देख सकते हैं कि सारे जो स्टेट और यूटीज हैं उनको एडवाइस किया गया है कि वह ट्रांसफर करे funds in the account of construction workers, जो भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं उनके अकाउंट में ट्रांसफर करें, और ये DBT that is direct benefit transfer mode से करें। और यह जो अमाउंट है यह स्टेट और यूटीज के पास कहाँ से आने वाला है, तो यह बेसिकली सेस फंड से जो कलेक्टेड अमाउंट है। और साथ के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे जो कॉन्स्टिट्यूशन किया गया है building and other construction workers welfare board under B O C W cess act 1996 के अंतर्गत जो सेस फंड क्रिएट किया गया है उसके अंदर जो अमाउंट है उसी के बेसिस पे यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को यहाँ ट्रांसफर करने की फंड के बारे में बोला गया है। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में समझ में आ गया होगा कि एक कंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए ऑलरेडी सेस फंड एग्जिस्ट करता है, जो कि आप देख सकते हैं किसके अंदर कंस्टिट्यूटेड है, तो building and other construction workers welfare board इसके अंतर्गत है, और यह एक्ट के द्वारा बनाया गया था B O C W cess act के अंतर्गत, जो कि 1996 में आया था। तो इसके अंतर्गत आप देख सकते हैं कि सेस फंड जो एग्जिस्ट कर रहा है इसी के अंदर जो पैसा रहेगा उसका यहाँ पे ट्रांसफर करने की बात कही गई है कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को। तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो गया। सेकेंड पॉइंट आप यहाँ देख सकते हैं कि वर्कर्स को कंपलसरीली यहाँ पे रजिस्टर्ड होना होगा building and other construction workers welfare fund cess fund के अंतर्गत, ठीक है। यहाँ पे रजिस्टर्ड अगर वो नहीं होंगे तो उस केस में फिर वो बेनिफिट को अवेल नहीं कर सकते। तो यहाँ पे रजिस्टर्ड यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं उन्हीं को यह बेनिफिट मिल पाएगा।
तो ये हो गया पॉइंट। अब आखिरी पॉइंट यहाँ पे देखते हैं कि वह सारे बेनिफिशरीज जो कि प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र कल्याण योजना के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे नंबर इन्होंने नहीं बताया टोटल नंबर कितने हैं, पर यहाँ पे बेनिफिट्स ये बताया हुआ है कि इसमें इसमें अगर आप देख सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड जो है वो एग्जिस्ट करता है और इसी को यूटिलाइज किया जाएगा, जिससे जो भी मेडिकल टेस्टिंग है, स्क्रीनिंग है या ट्रीटमेंट है पेशेंट्स का जो कि पैंडमिक से इम्पैक्टेड है, उनका यहाँ पर दिया जाएगा, उनको सप्लीमेंट किया जाएगा, साथ के साथ उनकी फैसिलिटीज़ जो भी होंगे उसको एग्रीमेंट किया जाएगा। तो ये पॉइंट आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा कि यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड का भी इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे टेस्टिंग, स्क्रीनिंग और जो ट्रीटमेंट है वो सबको सपोर्ट किया जा सके। तो यहाँ पे वही है कि आप प्रधानमंत्री खनिज क्षेत्र क्षेत्र कल्याण योजना का भी यहाँ पे देख सकते हैं कॉम्पोनेंट एक तरह से इंक्लूड हो गया हुआ है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख लिया यहाँ पे, जो कि है Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana के अंतर्गत आ गया। ठीक है, हम लोगों ने 1.70 लाख करोड़ रिलीफ पैकेज को भी देख लिया इन डिटेल, और इसके जितने भी कंपोनेंट्स है उसको इन डिटेल हम लोगों ने देख लिया, बेनिफिशियरीज को देख लिया, बेनिफिट्स को देख लिया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी सारा फैक्चुअल डेटा है और आपको इसको ध्यान में रखना होगा। एक पेज का आपको यह नोट्स है तो इसको आप अगर रट लेंगे तो बेटर होगा, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग की कोई चीज़ नहीं है, यहाँ पे डेटा काफ़ी है तो रटना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन भी नहीं है। तो चलिए आप क्वेश्चंस को देखते हैं। पहले मैं आपको अपना जो क्वेश्चन मैंने बनाया हुआ है वो क्वेश्चन दे देता हूं, जिसका आपको कमेंट सेक्शन में आंसर देना है। फिर मैं आपको विजन डॉक्यूमेंट में जो क्वेश्चन था इंक्लूडेड वो आपको मैं टेलीग्राम से निकाल के दिखाता हूँ। तो इस वीडियो में हम लोगों ने सिर्फ Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana को कवर किया है। तो इसके इसी के बेसिस पे आपको क्वेश्चन मैंने दिया हुआ है। दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है the insurance scheme component of the scheme covers public health care workers and provides rupees fifty lakh insurance cover. तो ये पहला स्टेटमेंट हो गया। और दूसरा स्टेटमेंट है under this scheme the wage of MNREGA workers has been hike to rupees two hundred and two from rupees one eighty two such that each worker will get rupees twenty sorry two thousand extra. ठीक है, तो टू दो हज़ार रुपये एक्स्ट्रा मिलने की बात कही गई है। तो दोनों स्टेटमेंट के बेसिस पे आपको यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट को फाइंड करना है और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताना है। तो चलिए अब मैं आपको एक बारी टेलीग्राम से वो निकाल के देखता हूँ जो क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पे बार बार बताया है। तो ये रहा वो क्वेश्चन जो मैं आपको बार बार ही कह रहा था। आप देख सकते हैं इसको मैंने ऑलरेडी आपको कवर करवाया हुआ है जो हमारा क्विज सेक्शन है उसमें, और यहाँ पे आप इसको ईजिली आंसर कर सकते हैं। तो एक तरह से इसको आप सेकंड क्वेश्चन मान लीजिए इस वीडियो का। तो हमारा क्वेश्चन ये है कि recently the government of India has expanded the scope of Pradhan Mantri Garib Kalyan package, which of the following are the key components of the expanded scheme. तो एक्सपैंडेड स्कीम में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे चारों के बारे में बताया जा रहा है कि पहला स्टेटमेंट है कि free fruit grains to the poor people, दूसरा है cash transfer to farmers under PM Kisan Yojana, तीसरा है insurance scheme for health workers who are fighting COVID nineteen, और चौथा है free gas cylinders to the poor. अब यहाँ पे ऑप्शन आप देख सकते हैं, चार ऑप्शन हैं, ए बी सी डी आप इसको मान लीजिए, that is one and two, one and four, one two and four and one two three four. अब इसके बेसिस पे आपको कमेंट सेक्शन में आंसर मुझे बताना है। ठीक है, तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग रैप अप करते हैं, क्योंकि एक ही स्कीम था जो मार्च के अंदर में था।
तो इसी के साथ अब हमारा जो मार्च से लेके जून तक के जितने भी स्कीम्स थे वो हम लोगों ने कवर कर लिया। आपका एक टॉपिक कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, मार्च से लेके जून तक कंप्लीट हो चुका है। अब जैसे ही आपका जो Government Schemes का PT365 है वो कवर हो जाएगा तो आपका जून से लेके जून तक का आपका पूरा मतलब पूरा एक साल के स्कीम्स जो है वो कवर हो जाएंगे, ठीक है। अब स्कीम्स वाले भी वीडियो आप जल्दी जल्दी आने लगेंगे, आप चिंता मत करिए। तो आपका ये एक टॉपिक कवर हो गया। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है, ऑब्वियसली मैंने आपको मई में polity पढ़ाया हुआ है और आईआर पढ़ाया हुआ है। तो अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में यह बताइए कि आप पहले polity पढ़ना पसंद करेंगे या फिर आईआर। आप जैसा आप लोग डिसाइड करिएगा उसके बेसिस पे ही मैं आगे बढ़ूंगा। मैं वैसे चाहता हूं कि मैं polity कवर करवा दूं, क्योंकि वो हम लोग हम लोग देखते आ रहे हैं कि वो लेक्चर सीरीज़ में भी वो सीक्वेंस वही रहा था, तो वही सीक्वेंस को हम लोग फॉलो करना चाहते हैं और मैं भी वही चाहता हूँ। तो पहले polity करवा दूंगा, फिर उसके बाद आईआर करवा दूंगा। तो चलिए अब इस वीडियो को रैप अप करते हैं। So thank you so much for watching.